Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा प्रपोजिशन बेस्ड spottingerror के कुछ बेस्ट क्वेश्चंस। इस पूरे वीडियो क्लास में मैंने 20 बेस्ट क्वेश्चंस लिए हैं और सारे के सारे क्वेश्चंस सभी बैंकिंग और सभी SSC एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट हैं। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप इस वीडियो क्लास पर आए हैं तो प्लीज़ इस पूरे वीडियो क्लास को आप एंड तक देखिए, काफ़ी कुछ इसमें आपको सीखने को मिलेगा। देखिए, ये Latest Pattern के क्वेश्चंस हैं। spottingerror में इस समय इस तरीके से पैटर्न पूछा जा रहा है जिसमें एक सेंटेंस यहां पर दिया रहता है और ऑप्शंस का जो पैटर्न होता है ये पूरी तरीके से चेंज, चेंज हो गया है। ऑप्शन का पैटर्न इस तरीके से रहता है जिसमें ऑप्शंस को जंबल्ड अप कर दिया जाता है। ठीक है, अब देखिए इसको कैसे करना है आपको। True charity doesn't consist of indiscriminate alms giving. देखिए, इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है मनमाना, अपने मन से, एट रैंडम। आर्म्स मतलब दान दक्षिणा, गिविंग मतलब देना। यानी ट्रू चैरिटी का मतलब ये नहीं है, यानी ट्रू चैरिटी इस पर डिपेंड नहीं करती कि आर्म्स गिविंग हम करें मनमाने तरीके से या रैंडम तरीके से। तो इसमें हम कंसिस्ट ऑफ का इसमें मीनिंग नहीं आ रहा है, इसमें मीनिंग जो आ रहा है वो आ रहा है डिपेंड ऑन का, कि ट्रू चैरिटी जो है वो इनडिस्क्रिमिनेट आर्म्स गिविंग पर डिपेंड नहीं करती है। ठीक है, तो कंसिस्ट ऑफ डेफिनेटली आप ऐसे भी आप लगा सकते हैं इसका आंसर कि इसका आंसर सी ही होगा, क्योंकि कंसिस्ट ऑफ का यहां पर कोई मीनिंग नहीं निकल रहा है। तो यहां पर एक्चुअली कंसिस्ट इन होना चाहिए, कंसिस्ट इन, और इसमें भी फिर एस लगेगा क्योंकि ये ट्रू, ट्रू चैरिटी जो है ये सिंगुलर है, तो यहां पर फिर इसमें एस लगेगा, कंसिस्ट इन हम बोलेंगे। कंसिस्ट इन का मतलब होता है कि वो उस पर डिपेंड नहीं है या उस पर निर्भर नहीं करती है। ठीक है, तो सी इसमें आपका आंसर होगा। अब देखिए सी कहां पर दिया है, सी फोर्थ ऑप्शन में दिया है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो वो थर्ड नहीं होगा, फोर होगा, क्योंकि फोर में सी दिया है। ठीक है, तो इस चीज को आप ध्यान से देखिए, ये एकदम Latest Pattern का, पैटर्न के क्वेश्चंस हैं और SSC के जितने भी एग्जाम्स हैं आने वाले, चाहे वो CGL हो, CHSL हो या एमटीएस हो या बैंकिंग के कोई भी एग्जाम हो, उनमें इसी पैटर्न पर, अ, स्पॉटिंग करके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब यहां से देखिए, in India malnutrition is the cause for many diseases. देखिए मैनी के साथ मैनी प्लूरल नाउन लेता है तो डिजीजेस तो सही है, इन इंडिया सही है, मेल न्यूट्रिशन सही है, इस सही है, लेकिन कॉज के बाद हम क्या लगाते हैं, कॉज ऑफ कंसर्न जैसे हम बोलते हैं, तो कॉज के बाद हम फॉर नहीं लगाते, कॉज के बाद हम लगाते हैं ऑफ। ठीक है, तो सी इसमें आपका सी पार्ट में गलती है। अब सी कहां पर दिया है, सी दिया है फर्स्ट में, तो आपका आंसर होगा इसमें फर्स्ट। ऐसे इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको लगाना है।
देखिए, there are many ways in which you can distinguish the rich and the poor. देखिए, डिस्टिंग्विश का मतलब क्या होता है? इस सेंटेंस में हम बोल रहे हैं कि बहुत सारे तरीके हैं जिसके बेस पर हम गरीब लोगों और अमीर लोगों में अंतर कर सकते हैं। देखिए, द रिच का मतलब है रिच लोगों का ग्रुप और द पुअर का मतलब है पुअर लोगों का ग्रुप। ये एडजेक्टिव्स हैं, ठीक है। इसमें द रिच का मतलब है रिच लोग, द पुअर का मतलब है पुअर लोग। तो जब हम डिस्टिंग्विश करते हैं तो या तो हम बोल सकते हैं, या तो आप बोल सकते हैं डिस्टिंग्विश ए फ्रॉम बी, या आप बोल सकते हैं डिस्टिंग्विश बिटवीन, दो लोगों के बीच में, क्योंकि आप डिस्टिंग्विश कर रहे हैं। तो डिस्टिंग्विश यहां पर आप लगाएंगे बिटवीन, ठीक है। तो डी इसमें आपका सही आंसर है। अब डी कहां पर दिया है? डी दिया है फिफ्थ ऑप्शन में, तो आपका आंसर होगा इस क्वेश्चन का फिफ्थ, ठीक है। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। अब यहां पर देखिए, he laboured for his book for eight long years before it went publishing. मतलब उसकी किताब छपने से पहले उसने उस किताब पर आठ साल तक कड़ी मेहनत की थी, ठीक है। तो देखिए, लेबर्ड फॉर किसी चीज के लिए मेहनत हम कर, आ, करते हैं, लेकिन ये यूज, यूसेज जो है यहां पर ये गलत है। लेबर्ड एट बोल सकते हैं आप, लेबर्ड एट, इस चीज पर उसने जो मेहनत की थी वो किताब के लिए मेहनत नहीं की थी, किताब पर मेहनत की थी। ध्यान से समझिए, किताब के लिए मेहनत नहीं की, किताब पर उसको, किताब को बनाने के लिए उसको उसने मेहनत की, ठीक है। तो लेबर्ड एट हम बोल सकते हैं, ए इसमें आपका सही आंसर होगा। अब ए देखिए फर्स्ट पोजीशन पे नहीं दिया है, ए दिया है सेकंड पोजीशन पर, तो सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा। आई होप आपको अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चंस समझ में आ रहे हैं। प्लीज इस पूरे वीडियो क्लास को और मेरी सारी वीडियो क्लासेस को आप एंड तक देखिए, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। In spite of being intimidated, Iraq refuses to acquiesce with the US arrangement. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये पूरा क्वेश्चन जो है ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इन स्पाइट ऑफ का मतलब होता है इसके बावजूद, बीइंग का मतलब होता है होना, इंटिमिडेटेड मतलब डरा हुआ होना, डरा हुआ होना, डर, डरे हुए होने के बावजूद इराक जो है वो रिफ्यूज कर रहा है, वो, वो मना कर रहा है किस चीज से, to acquiesce with the US arrangement. जो यूएस की व्यवस्था है, अमेरिका की बात हो रही है इसमें, यूएस का जो भी अरेंजमेंट है, जो भी एग्रीमेंट है, उसके साथ वो एक्विस कर रहा है डरा हुए होने के बावजूद। देखिए एक्विस का मतलब क्या है? एक्विस का मतलब यह है कि आप अनविलिंगली प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि आपको डर लग रहा है कि कहीं कुछ हो नहीं जाए, तो आप प्रोटेस्ट तो कर रहे हैं लेकिन अनविलिंगली, तो उसी को हम बोलते हैं एक्विस। लेकिन एक्विस विद हम नहीं बोलते, एक्विस इन बोलते हैं। एक्विस इन, एक्विस इन का मतलब होता है किसी चीज को मान लेना अनविलिंगली, किसी चीज को मान लेना अनविलिंगली। तो एक्विस के साथ हम यहां पर इन लगाएंगे और ये जो पार्ट है ये डी का पार्ट है, यानी इसमें डी कहां पर दिया है, सेकंड में, तो ये आंसर होगा इसका, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, even after his divorce Prince Charles continues, मतलब उनके डिवोर्स होने के बाद भी प्रिंस चार्ल्स कंटिन्यूज, कंटिन्यूज तो सही है यहां पर क्योंकि प्रिंस चार्ल्स सिंगुलर है, to be the heir of the throne. Heir का मतलब होता है उत्तराधिकारी, सक्सेसर, ठीक है। थ्रोन मतलब होता है सिंहासन, मतलब उनके डिवोर्स होने के बावजूद भी प्रिंस चार्ल्स ही सिंहासन के अधिकारी रहेंगे, ठीक है। तो एयर ऑफ द थ्रोन हम नहीं बोलते, हम बोलते हैं heir to the throne, heir to the throne. ये ये ऑफ गलत है इसमें, यानी यहां पर डी आपका आंसर होगा। डी कहां पर दिया है? डी दिया है फिफ्थ में, तो फिफ्थ आपका यहां पर आंसर होगा। तो ऐसे इन क्वेश्चंस के आपको आंसर निकाल निकालना है और ये एकदम Latest Pattern के क्वेश्चंस हैं। सभी बैंकिंग, सभी SSC, एनडीए, सीडीएस और दूसरे सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस समय ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जिसमें आपको पता नहीं पड़ेगा कि एरर कहां पर है, लेकिन उसमें एरर होती है। देखिए, the soldiers of the fort were provided with provisions to last them six months. क्या मतलब है इसका? पहले मैं इसका हिंदी में मतलब बताऊंगा। इसका हिंदी में मतलब यह है कि फोर्ट यानी किला, किले के जो सोल्जर्स थे, जो सिपाही थे, उनको प्रोवाइड किया गया प्रोविजंस मतलब खाने पीने की पूरी व्यवस्था और वो सारा अरेंजमेंट, ताकि वो सिक्स मंथ तक लास्ट कर सके। To last them six month मतलब वो सिक्स मंथ तक अपने आप को सर्वाइव कर सके, ये इसका मतलब है। अब देखिए, सोल्जर ऑफ द फोर्ट, क्या ये क्या ये एक्सप्रेशन सही है? सोल्जर ऑफ द फोर्ट देखने में ये सही लग रहा है, लेकिन बारीकी से आप देखिए कि soldier doesn't belong to fort, मतलब सोल्जर जो है वो फोर्ट का पार्ट नहीं है, सोल्जर ने फोर्ट को नहीं बनाया है, ठीक है। तो यहां पर आप बोलेंगे the soldiers in the fort, the soldiers in the fort. देखने में ये सेंटेंस सही लगता है लेकिन ग्रामेटिकली ये गलत है। सोल्जर इन द फोर्ट हम बोलेंगे और ए इसमें आपका सही आंसर होगा। अब ए कहां पर दिया है? ए दिया है थर्ड पोजीशन पे, तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। तो ये है सही तरीका इन क्वेश्चंस को करने का, ठीक है। अब देखिए फिर से एक दूसरा एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन मैंने लिया है, यहां पर देखिए, unlike the children of a century ago compulsory education today. देखिए अगो मतलब पहले और टुडे मतलब आज, तो इसमें क्या कंपेयर कर रहे हैं हम? इसमें हम एजुकेशन को कंपेयर कर रहे हैं कि कुछ साल पहले की या कुछ सेंचुरी पहले की एजुकेशन और आज की एजुकेशन, इसको हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो unlike the children of a century ago compulsory education today caters to, caters to मतलब पूरा करती है उसको, या caters to every child up to the age of fifteen, up to the age of fifteen, मतलब आज की जो एजुकेशन है वो सदियों पुरानी एजुकेशन से इस चीज में अलग है कि आज की जो एजुकेशन है वो पंद्रह साल तक के बच्चों की जरूरतों को पूरा करती है। लेकिन इस सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए, unlike the children of a century ago, क्या हम चिल्ड्रन, क्या हम चिल्ड्रन को कंपेयर कर रहे हैं? नहीं, हम एजुकेशन को कंपेयर कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर देखिए कंपलसरी एजुकेशन दिया है, ठीक है। तो unlike the education of a century ago, compulsory education today, मतलब अगो मतलब बहुत पहले की जो सेंचुरी, बहुत पहले की जो एजुकेशन है और आज की एजुकेशन है उसको हम कंपेयर कर रहे हैं। तो यहां पर चिल्ड्रन वर्ड ना आते हुए यहां पर एजुकेशन वर्ड आएगा, क्योंकि एजुकेशन को हम कंपलसरी एजुकेशन से कंपेयर कर रहे हैं। तो ए इसमें सही आंसर होगा। अब ए कहां पर दिया है? ए फर्स्ट पोजीशन पर नॉर्मली होता है, लेकिन इस क्वेश्चन में थर्ड पोजीशन पर दिया है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका थर्ड। ठीक है, बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन, ये रियल क्वेश्चंस हैं, ऐसे ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे आपके रियल एग्जाम में। I was surprised that he let out the secret, मतलब मैं सरप्राइज था कि उसने सीक्रेट को let out कर दिया, बाहर निकाल दिया। तो चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, I was surprise का मतलब पास्ट है, तो लेट का पास्ट क्या होता है? लेट का पास्ट तो लेट ही होता है। तो let out का मतलब है कि भेद खोल देना, निकाल देना उसको। तो ये सेंटेंस सही है, ठीक है, और इसका आंसर होगा fifth, that is no error. Question number ten देखते हैं। It is the most suitable building for you, it comprises of five rooms. देखिए कंप्राइजेस के बाद हम पैसिव वॉइस में ऑफ लगा सकते हैं, it is comprised of, it is comprised of, लेकिन ये पैसिव वॉइस नहीं है। कंप्राइजेस के साथ पैसिव वॉइस में हम ऑफ लगाते हैं, एक्टिव में नहीं। तो यहां पर ऑफ नहीं लगेगा। It comprises five rooms, यानी डी इसमें गलत है और डी दिया है फर्स्ट में, वो फर्स्ट इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। Of all the men known to me none is less inclined than he to think ill to others. काफी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए ऑफ ऑल द मैन, यहां तक ये सही है क्योंकि M A M E N ही लिखेंगे हम इसको, क्योंकि ये ऑल के साथ जुड़ा हुआ है। Of all the man known to me, मतलब जितने लोगों को भी मैं जानता हूं उनमें से एक भी, none is less inclined. Than के बाद हम सब्जेक्टिव केस ही लगाते हैं क्योंकि then एक कनेक्टर है, तो ही सही है। टू थिंक, देखिए इल टू अदर्स नहीं होता। जब हम किसी व्यक्ति के बारे में बुरा सोचते हैं तो हम उसको बोलते हैं ill, to think ill of others, to think ill of others. D इसमें सही आंसर होगा, डी दिया है फर्स्ट में तो फर्स्ट इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। The reason why he was rejected was because. देखिए because का मतलब क्या होता है, because के थ्रू हम क्या इंडिकेट करते हैं, रीजन को, और यहां पर रीजन भी दिया है, यानी रीजन के साथ हम because word को नहीं लगा सकते क्योंकि ये सुपरफ्लुअस हो जाएगा। यहां पर रीजन के साथ हम लगाएंगे दैट को, ठीक है।
तो दोनों का मतलब एक ही होता है, इसलिए दैट लगाएंगे। सी इसमें आपका सही आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, Surekha was trying for admission, uh, in the engineering college. Uh, देखिए इसमें एक बहुत बारीक सी मिस्टेक है इस पर्टिकुलर सेंटेंस में। Surekha was trying for admission, uh, admission अपने साथ टू प्रपोजिशन लेता है। He was admitted to the hospital, जिस तरीके से इनवाइट जो वर्ड है वो टू लेता है अपने साथ। I was invited to the party, not for the party, ठीक है, तो यहां पर टू आएगा इसमें, और बी, बी इसमें आपका सही आंसर होगा, फोर्थ इसमें सही आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं, the interviewer asked me if I knew that Kalidas was the greater than any other poet. The interviewer asked me, यहां तक ये सेंटेंस सही है। इंटरव्यूअर ने मुझसे पूछा कि क्या मैं, इफ आई न्यू दैट, क्या मैं जानता हूं, यहां तक ये सही है। Kalidas was the greater than any other poet, यहां तक तो ये सही है, लेकिन, अ, ग्रेटर यानी कंपैरेटिव डिग्री के साथ नॉर्मली हम दा का प्रयोग नहीं करते। सी गलत है, ठीक है, तो सेकंड इसमें आपका आंसर होगा। देखिए मेरे चैनल पे यदि आप आए हैं तो सारी प्लेलिस्ट आप देखिए, सारी प्लेलिस्ट के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, और सारे प्लेलिस्ट के सारे वीडियो क्लासेस यदि आप देखते हैं तो english section में एक बहुत ही बड़ा चेंज आपको देखने को मिलेगा और डेफिनेटली आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता मिलेगी। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरी सारी प्लेलिस्ट में जाके मेरे सारे वीडियो क्लासेस को आप देखिए और मेरे वीडियो क्लासेस सभी को एंड तक आप देखिए, क्योंकि, क्योंकि प्योर कंटेंट मैं आपको देता हूं। ठीक है, यहां से हम देखते हैं all the doctors were puzzled. देखिए पजल्ड का मतलब क्या होता है? परेशान होना। तो परेशान होना, आप किसी चीज के द्वारा परेशान हो, होते हैं, किसी चीज पर परेशान नहीं होते आप। ठीक है, पजल्ड या तो आप एट लगा सकते हैं या बाय लगा सकते हैं, पजल्ड बाय या पजल्ड एट। तो ये आपका गलत है, बी इसमें आपका गल, ग, आंसर होगा और बी दिया है फोर्थ में, तो फोर्थ आपका सही आंसर यहां पर होगा। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, I laid down on the smooth ground and went to sleep at once. At once का मतलब होता है तुरंत, मतलब मैं स्मूथ ग्राउंड पर लेट गया और जल्दी से सो गया। देखिए इस, इस वर्ड में बहुत कंफ्यूजन होता है। लाई का मतलब होता है लेटना, और चूंकि ये पास्ट टेंस में है इसलिए लाई का सेकंड फॉर्म क्या होता है? ले होता है, ले। लाई का ले होता है, तो ले आएगा यहां पर, लेट नहीं आएगा। लेट का मतलब होता है बिछाना किसी चीज को, जैसे चादर को हम बिछाते हैं।
ले, लेड, ठीक है। तो ए इसमें सही आंसर होगा आपका, थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, no river in the world, ठीक है, यहां तक ये सही है। इवोक्स, इवोक्स भी सही है क्योंकि रिवर सिंगुलर है, रिवर सिंगुलर है तो इवोक्स सही है। Such awe and reverence as the Ganga, Ganga से पहले द लगा है, सही है, which is like the mother to 700 million Hindus of India. काफी अच्छा ये सेंटेंस है, लेकिन गंगा जो है वो हर किसी की मदर है, यहां पर किसी पर्टिकुलर मदर की बात नहीं हो रही है। गंगा जो है, Ganga is a mother to every Indian, ठीक है, we are not talking about a particular mother, इसलिए यहां पर ये दा जो है ये नहीं आएगा, दा मदर नहीं बोलेंगे, आ मदर बोलेंगे। सी इसमें आपका आ, सही आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, among those in power nobody behaved kindlier than he. देखिए काइंडलियर हम नहीं बोलते, इसको हम बोलते हैं ईयर, ईयर जो जो लगता है ये ये सिंगल सिलेबल वाले जो वर्ड होते हैं उसमें लगता है। काइंडली, इसमें तो दो सिलेबल है, काइंड और ली, काइंडली, तो इसमें हम बोलेंगे मोर काइंडली यहां पर। सी इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। 19 देखिए, the gap between what he preaches and what he practices is too wide to accept by any sensible person. इसमें ये बोल रहे हैं कि वो जो कहता है और जो प्रैक्टिस करता है उनके बीच में जो गैप है वो इतना इतना चौड़ा है, इतना लंबा है कि उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता किसी भी व्यक्ति के द्वारा। देखिए यहां पर बाय लगा है, बाय का मतलब क्या है कि ये पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस में आप क्या लगाते हैं, थर्ड फॉर्म लगाते हैं, तो यहां पर हम बोलेंगे टू बी एक्सेप्टेड, ठीक है। तो डी इसमें आपका सही आंसर होगा। ट्वेंटी क्वेश्चन देखते हैं, twentieth, the road was lined with trees just like France. France, देखिए इसमें रोड की तुलना फ्रांस से की गई है, जबकि रोड की तुलना उन रोड से की जानी चाहिए जो फ्रांस में हैं, ठीक है। अच्छे तरह से समझिए इसको। The road was lined with trees just just as in France भी बोल सकते हैं यहां पर, जस्ट एज इन, इन जरूर आएगा यहां पर, <clears throat> नहीं तो फ्रांस की तुलना रोड से हो जाएगी, ठीक है। तो बी इसमें आपका सही आंसर है, बी दिया है फोर्थ में, तो फोर्थ इसका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से ये प्रपोजिशन बेस्ड एरर थी और इसमें मैंने 20 क्वेश्चंस लिए हैं। यदि बैंकिंग एग्जाम में, SSC एग्जाम में आप सेलेक्ट होना चाहते हैं तो उसके लिए मेरी आप पेड क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं एग्जामिनी डॉट इन पर, ये वेबसाइट का नाम है और यहाँ पर मेरी पेड क्लासेस चल रही हैं सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, सभी SSC एग्जाम्स के लिए, इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो क्लास को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि ये क्लास आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल को जिसका नाम है English Advantage YouTube channel. Thank you very much.